Hello everyone, welcome back to my channel LearningWithPace. तो अभी हम लोग बात करेंगे a gateway to the west Surat के बारे में। तो आगे बढ़ने से पहले यहाँ साइड में जो बॉक्स में हमें बताया हुआ है एम्पोरियम का मतलब, वो हम देख लेते हैं। A place where goods from diverse production centers are brought and sold. That means कि एक ऐसा प्लेस, एम्पोरियम किसे कहते हैं? एक ऐसा प्लेस जहाँ पर अलग-अलग वैरायटी के गुड्स होते हैं एंड वहाँ से ही सामान को खरीदा और बेचा जाता है। Surat in Gujarat was the emporium of Western trade during the Mughal period along with Cambay. Cambay को हम प्रेजेंट डे खंबत के नाम से जानते हैं एंड समवट लेटर अहमदाबाद। सूरत कहाँ है? गुजरात में है। तो अगर हम मुगल पीरियड की बात करें तो मुगल्स के टाइम पीरियड में सूरत एक एम्पोरियम था वेस्टर्न ट्रेड का। एम्पोरियम का मतलब क्या है? यहाँ हमने देखा कि सूरत में ना अलग-अलग वैरायटी के गुड्स थे और यहीं से जो है कमर्शियल, अ, अ, ट्रेडिंग होती थी। ये कह सकते हो कि मुगल टाइम पीरियड में सूरत एक सेंट्रल पॉइंट था कमर्शियल ट्रेडिंग का। यहाँ से अच्छा खासा सामान बल्क में बेचा जाता था और खरीद कर भी लाया जाता था, राइट। तो मुगल्स के टाइम पीरियड में सूरत एक एम्पोरियम था वेस्टर्न ट्रेड का, मतलब कि कमर्शियल ट्रेडिंग का ये एक मेन सेंटर था। एंड सूरत कहाँ पर है? ये कैम्बे के पास में है, मतलब प्रेजेंट डे जिसे हम खंबत कहते हैं। तो यहाँ देखो, आपको यहाँ पर दिख रहा है सूरत, ये देखो ये सूरत है और यहीं पे ये रहा पास में क्या है ये, ये है कैम्बे जिसे हम प्रेजेंट डे खंबत कह रहे हैं। ओके, तो खंबत के पास में सूरत है और सूरत के बाद में हम देखेंगे कि जो अहमदाबाद है ना, ये भी वेस्टर्न ट्रेड का एक एम्पोरियम बन जाता है। मतलब सूरत के बाद में जो अहमदाबाद है ना, इसमें भी आप देखेंगे बहुत डेवलपमेंट होता है कमर्शियल लेवल पर। Surat was the gateway for trade with West Asia via the Gulf of Hormuz. देखो सूरत इतना इंपॉर्टेंट सेंटर था कि सूरत से वेस्ट एशिया में सामान भेजा जाता था। तो इसलिए हम कह रहे हैं कि सूरत एक एम्पोरियम था कमर्शियल ट्रेड के लिए। और वेस्टर्न ट्रेड का मतलब यहाँ क्या है कि भाई सूरत से सामान वेस्ट एशिया और अलग-अलग जगह भेजा जाता था। और सूरत से जब सामान भेजा जाता था ना वेस्ट एशिया में, तो वो समुद्र के किनारे भेजा जाता था। तो बीच में द गल्फ ऑफ होर्मुज पड़ती है, जो कि एक समुद्री किनारा है, एक खाड़ी है ये, और यहीं से सामान फिर वेस्ट एशिया में स्प्रेड किया जाता था। जैसे कि मैं आपको फिर से मैप में बता रही हूँ, ये है सूरत, राइट, और ये क्या है, ये है कैम्बे जिसे हम प्रेजेंट डे खंबत कह रहे हैं। ओके, और यहाँ से सामान भेजा जाएगा और बीच में क्या पड़ेगा, बीच में है गल्फ ऑफ होर्मुज, और होर्मुज से ही फिर सारा सामान जो है वो यहाँ, अ, जो वेस्ट एशियन कंट्रीज़ हैं वहाँ भेजा जाएगा। वेस्ट एशियन कंट्रीज़ में जैसे कि साउद, सऊदी अरेबिया हो गया, ईरान हो गया, इराक हो गया, इसके अलावा ओमान हो गया, येमेन हो गया, ये सब कंट्रीज़ में फिर जो है सामान सूरत से भेजा जाता था इस तरीके से। Surat has also been called the gate to Mecca because many pilgrim ships set sail from here. तो अब होता क्या था ना कि पहले के टाइम पर फ्लाइट्स वगैरह तो थी नहीं कि लोग मक्का चले जाएं, राइट। तो लोगों को मक्का जाने के लिए क्या करना पड़ता था, समुद्री किनारे का यूज़ करना पड़ता था, समुद्र के रास्ते से वो जाया करते थे। और मक्का कहाँ पर है? सऊदी अरेबिया में। ओके, तो जितने भी मुस्लिम्स होते थे, जो इंडियन मुस्लिम्स थे, वो मक्का कैसे जाते थे? वो समुद्र किनारे से जाते थे। तो सूरत जो है ना, इसीलिए इसको गेट टू मैक्का कहा गया है, क्योंकि सूरत से ही जो पिलग्रिमेजेस थे वो अपनी शिप्स को सेल किया करते थे। मतलब यहाँ से वो शिप पकड़ते थे और तब वो कहाँ जाया करते थे, तब वो जाया करते थे मक्का, समुद्र के किनारे से। तो इसीलिए हम सूरत को गेट टू मैक्का भी कहते हैं। आई मीन पहले के टाइम पर कहा जाता था। The city was cosmopolitan. Surat city एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी थी and people of all caste creed lived here. That means कि यहाँ पर अलग-अलग कास्ट, अलग-अलग कलर, अलग-अलग क्रीड के लोग एक साथ रहते थे, ट्रेडिंग करते थे यहाँ से, राइट। तो इसलिए हम इसे कॉस्मोपॉलिटन सिटी भी कह सकते हैं। कॉस्मोपॉलिटन का मतलब होता है जहाँ पर ना कोई ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही धर्म के लोग रहेंगे या एक ही कास्ट के लोग रहेंगे। कॉस्मोपॉलिटन का मतलब होता है जहाँ पर अलग-अलग कास्ट, अलग-अलग क्रीड के लोग एक साथ रह रहे हों और फिर वो ट्रेडिंग भी कर रहे हैं और अपना लाइवलीहुड भी चला रहे हैं, तो उसे हम कॉस्मोपॉलिटन कहते हैं। In 17th century, the Portuguese, Dutch, English had their factories and warehouses at Surat. देखो क्या था ना कि वैसे ये सूरत एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी था, इसमें हमारे इंडिया के अलग-अलग कास्ट के लोग, अलग-अलग क्रीड के लोग यहाँ रहते थे, लेकिन हम लोगों के अलावा वहाँ पर सु-, अ, मतलब सूरत सिटी में सेवनटीन सेंचुरी में हमें इंडियन पीपल के अलावा हमें फॉरेनर्स भी देखने को मिलते थे, जैसे कि पोर्टुगीज़, डच एंड इंग्लिश लोग। इन्होंने ना अपनी factory and ware houses establish कर लिए थे सूरत में। वेयर हाउसेस का मतलब क्या है कि गोडाउन, ठीक है, जैसे कि इंडिया के अलग-अलग अलग-अलग पार्ट से ये लोग क्या करते थे, सामान खरीदते थे एंड ये जो सूरत में इन्होंने अपने गोडाउन या अपने वेयर हाउस बना रखे थे वहाँ पर ये सारे सामान रखते थे। जैसे कि ये देखो यहाँ है सूरत, राइट, और यहाँ पर इनके क्या होते थे, पोर्टुगीज, डच एंड इंग्लिश, इन लोगों के गोडाउन होते थे। ऑलराइट, तो यहाँ अलग-अलग इंडिया के पार्ट से इन्होंने कुछ-कुछ सामान खरीदा और वो सामान इकट्ठा करके ये इन्हीं वेयर हाउसेज में रखते थे जो वेयर हाउस इन्होंने सूरत में स्टैब्लिश किए। ठीक है, तो हम इसीलिए इस सिटी को कॉस्मोपॉलिटन सिटी कहते थे। According to English chronicler Ovington, who wrote an account of the port in 1689, on average, a hundred ships of different countries could be found anchored at the port at any given time. तो यहाँ पर हमें एक क्रॉनिकलर के बारे में बात बताई गई है कि एक इंग्लिश क्रॉनिकलर थे जिनका नाम था ओविंगटन। इन्होंने सूरत पोर्ट के बारे में कुछ बताया है अपने अकाउंट में, और इन्होंने ये कब लिखा, 1689 में। और इन्होंने क्या बताया इस पोर्ट के बारे में, देखो ये कहते हैं कि आप किसी भी टाइम वहाँ चले जाओ, मतलब उन दिनों की ये बात कर रहे हैं कि उन दिनों आप किसी भी टाइम चले जाते तो वहाँ पर ना आपको हमेशा हंड्रेड्स ऑफ शिप्स अलग-अलग कंट्रीज़ की देखने को मिलेंगी जो उस पोर्ट पर एंकर्ड थे, मतलब उस पोर्ट पर ऐसे लंगर लगाए हुए ना खड़े रहते थे। कहने का मतलब ये है कि सूरत ना उस टाइम पर इतना इम्पोर्टेंट था कि उस जो ये, अम, हम यहाँ पर ये देख रहे हैं ना ये खंबत, अभी तो ये बहुत मैसी हो गया है ये वाला मैप बेटा, ये जो पार्ट है ना, ये पार्ट, ये पार्ट जो, अ, गल्फ है बेसिकली, ये खंबत जो है, ये गल्फ ऑफ खंबत, ये इतनी ज़्यादा ऑक्यूपाइड थी। यहाँ पर ना अलग-अलग देशों के शिप्स यहाँ खड़े रहते थे, लगभग हंड्रेड्स ऑफ शिप्स यहाँ पर खड़े रहते थे, क्योंकि यहीं से ही सारा ट्रेडिंग वगैरह होता था। अब आप देखो कि सूरत में पोर्टुगीज़, डच, इंग्लिश लोग, इन्होंने अपने फैक्ट्री, वेयर हाउस स्टेब्लिश कर रखे थे। तो जो इन्होंने वेयर हाउसेस में सामान रख रखा था उसको भी तो इन्होंने भेजना था ना बाहर, राइट। इसके अलावा हमारे भी लोग हो गए, वो भी ट्रेडिंग के लिए यहाँ पर, अ, जो है, अ, सामान जो है बेचते रहते थे लोगों को, एंड दूसरे देशों के लोग यहाँ पर ताक लगाए खड़े रहते थे। सो, कहने का मतलब है कि, अ, जो ये सूरत है ना, ये ऐसी कॉस्मोपॉलिटन सिटी थी कि यहाँ पर हमारे लोगों के अलावा, इंडियन पीपल के अलावा अलग-अलग देशों के लोग भी थे और अलग-अलग देशों के जो शिप्स थे ना वो भी यहाँ आसपास खड़े रहते थे, right. There were also several retail and wholesale shops selling cotton textiles. Surat में ना हमें ऐसी बहुत सारी होलसेल एंड रिटेल शॉप्स देखने को मिलती हैं जहाँ पर ना या तो थोक के भाव में या फिर पीसेस में कॉटन टेक्सटाइल का काम किया जाता था, मतलब जो सूती कपड़े हैं ना वो बेचे जाते थे।
The textiles of Surat were famous for their gold lace borders, had a market in West Asia, Africa and Europe. And जो सूरत में ये कॉटन टेक्सटाइल थी, मतलब ये जो सूती कपड़े थे, ये इसलिए इतने ज़्यादा फेमस थे कि उनके किनारों पर ना, उन कपड़ों के किनारों पर गोल्ड लेस लगाई जाती थी, जिसे कहते हैं जरी का काम। ठीक है, जैसे कि ये एक कपड़ा हो गया, ओके, एक चुन्नी लगा लो, ये, ये कॉटन एक चुन्नी लगा लो, हम सिर्फ एक, अ, एग्जाम्पल ले रहे हैं। एंड इसके कॉर्नर पर हमने क्या कर दिया, ऐसे एक या किसी भी अलग डिज़ाइन का हमने ऐसा एक क्या कर दिया है, गोल्ड लेस लगा दी। ठीक है, तो इसे कहा जाता है जरी। ठीक है, जरी का काम करना। और ये जो जरी का काम था ना कॉटन टेक, कॉटन कपड़ों पर इतना ज़्यादा फेमस हो गया कि इन लोगों ने West Asia, Africa and Europe में भी अपनी मार्केट्स स्टैब्लिश कर ली। The state built numerous rest houses to take care of the needs of people from all over the world who came to the city. अब बहुत सारे लोग दुनिया भर के कोने-कोने से सूरत आते थे कॉटन टेक्सटाइल्स के चक्कर में, ठीक है, और ये यहाँ से सामान सस्ते दाम पर, अ, जो है खरीद कर महँगे दामों पर बेच देते थे, या फिर ये बहुत सारे ट्रेडर्स जो है यहाँ से सामान लेके दूसरी जगह बेचते थे। सो कहने का मतलब है जो ये ट्रेडर्स यहाँ सूरत सिटी में आया करते थे, इन ट्रेडर्स के लिए सूरत स्टेट ने रेस्ट हाउस बना रखे थे, अ, रेस्ट करने के लिए। मतलब जैसे ट्रेडर्स अगर दूर दूर से आए हैं, वो थक गए होंगे, तो उनके लिए कुछ आराम करने की जगह भी बना दी गई थी, जैसे कि बिल्डिंग्स बना दी गई थी, प्लेजर पार्क्स बना दिए गए थे, ताकि यहाँ बैठकर लेट कर ये लोग अपना थोड़ा सा आराम कर सकें। द काठियावाड़ सेट्स एंड महाजन्स, जिन्हें हम मनी चेंजर्स भी कहते हैं, had huge banking houses at Surat. Surat में अब इतना ज़्यादा जो है ट्रेडिंग होने लगा था, चाहे आप, अ, गुड्स की बात कर लो अलग-अलग, या स्पाइसेस की बात कर लो, अलग-अलग चीज़ों का जो है यहाँ पर बेसिकली ना अच्छा खासा ट्रेड होने लगा था और ये एक एम्पोरियम बन गया था। तो अब हुआ ये कि जैसे जैसे यहाँ पैसे का सर्कुलेशन होने लगा, जैसे जैसे सिटी डेवलप होने लगी, तो यहाँ पर जो काठियावाड़ सेट्स या जिसे हम महाजन भी कह सकते हैं, इंग्लिश में इन्हें हम मनी चेंजर्स कहते हैं, ये काफ़ी एक्टिव हो गए और इन्होंने अपने बड़े-बड़े, अ, बैंक हाउसेज यहाँ ओपन कर दिए सूरत में। It is noteworthy that Surat hundis were honored in far off markets of Cairo in Egypt, Basra in Iraq and Antwerp in Belgium. So इनकी जो सूरत की जो हुंडीज थी ना, वो मैं अभी आपको बताऊंगी हुंडीज क्या होता है। तो सूरत की जो हुंडीज थी वो दूर दूर के, अ, कोनों में, दूर दूर देशों के जगहों में इतनी ज़्यादा फेमस हो गई थी, जैसे कि कायरो इन इजिप्ट, बसरा जो इराक में है, या फिर एंटवर्प जो बेल्जियम में है। तो सूरत की जो हुंडीज थी, अगर इन देशों के अलग-अलग हिस्सों में इन हुंडीज को दिखा दिया जाएगा तो इनका काम बन जाता था। अब हुंडीज क्या होता है पहले ये समझो, फिर आपको आगे बात समझ में आएगी।
Hundi is a note recording a deposit made by person. हुंडी क्या है? एक रिटर्न नोट होता है। The amount deposited can be claimed in another place by presenting the record of the deposit. देखो एक चीज़ ध्यान रखना, पहले के टाइम पर जैसे लोगों को, अ, जब ट्रेडिंग करते थे तो उनको डर लगता था कि भाई सामान की लूटपाट ना हो जाए। ऐसे ही पैसों का भी डर रहता था कि भाई पैसे ना कोई, अ, इनसे चुरा ले या इनके साथ कोई लूटपाट कर ले। तो ये लोग क्या करते थे ना, अ, अब सूरत इतना इम्पोर्टेंट हो गया था तो सूरत में इन्होंने ना हुंडी चला दी थी। अब हुंडी क्या था, ये एक रिटर्न रिकॉर्ड था, राइट। अब जैसे सपोज करो इस, इस कोई किस कोई सेठ है, ठीक है, कोई ये काठियावाड़ सेठ है, इसके पास कुछ पैसे आपने जमा कर दिए तो ये काठियावाड़ सेठ आपको एक हुंडी देगा, मतलब एक रिटर्न रिकॉर्ड देगा। अगर ये रिटर्न रिकॉर्ड आपने कायरो में, बसरा में, एंटवर्प में दिखा दिया तो आपका वहां पर यूं समझ लो आपके पैसे वहां तक भी आपको मिल जाएंगे, राइट। जैसे कि चलो मैं एक अपना एग्जाम्पल लेती हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर एक सेठ के पास एक लाख रुपए जमा कर दिए, ठीक है, एक लाख रुपए मैंने जमा कर दिए सूरत में, ओके। और इस एक लाख रुपए जमा करने के बदले इसने मुझे एक हुंडी दिया, मतलब एक रिटर्न रिकॉर्ड दिया, जिसे क्या कहते हैं, ये हुंडी कहते हैं। मैं यहाँ हुंडी लिख रही थी बट यहाँ रिकॉर्ड लिख देती हूँ मैं, ओके। एक इसने मुझे एक रिटर्न रिकॉर्ड दिया और इस रिटर्न रिकॉर्ड में लिखा हुआ होगा कि भाई मैंने जो है इस इस डेट को एक लाख रुपए जमा किए हैं इन सेठ को, ओके। अब मैंने जैसे सपोज करो अब कायरो में विजिट किया, तो मैं कायरो में जाकर अगर ये रिटर्न रिकॉर्ड दिखा दूंगी तो मुझे मेरी पेमेंट मिल जाएगी, क्योंकि कायरो में भी इन सेट्स के अपने नेटवर्क होते थे एंड इस नेटवर्क के थ्रू क्या होता था कि पेमेंट इजी हो जाती थी। अब सपोज करो कि कायरो की जगह अगर मैं बसरा में चली गई और वहाँ मैंने ये रिटर्न रिकॉर्ड दिखा दिया तो मुझे वहाँ से पेमेंट मिल जाएगी, राइट। ऐसे होता था वहाँ पर, मतलब सूरत में ना हुंडीज दिखा दी जाती थी, हुंडीज लेकर और वो अलग-अलग देश के कोने में जाते और उनको पेमेंट मिल जाया करती थी। However, Surat began to decline at the end of the seventeenth century. Seventeenth century के एंड में सूरत भी डिक्लाइन होने लगा। उसके पीछे रीजन भी एक ये था ना कि मुगल एम्पायर भी तो डिक्लाइन होने लगा था ना। This was because of many factors, और इसके पीछे बहुत सारे रीजंस हैं कि सूरत डिक्लाइन क्यों हुआ। पहला रीजन क्या है? The loss of markets and productivity. Markets में एंड प्रोडक्टिविटी में काफ़ी लॉस होने लगा एंड उसका रीज़न क्या था कि मुगल एम्पायर का डिक्लाइन होने लगा था, क्योंकि मुगल एम्पायर ने ही सूरत सिटी को एम्पोरियम बना रखा था। तो जब मुगल एम्पायर ही नहीं बचा तो फिर सूरत किस तरीके से डेवलप कर पाता, तो सूरत का भी डिक्लाइन शुरू हो गया।
फिर दूसरा रीज़न ये है कि जो सी रूट्स थे वो पोर्टुगीज़ ने जो है कंट्रोल कर लिए। And competition from Bombay where the English East India Company shifted its headquarters in 1668 and today Surat is a bustling commercial centre. तो हमने पहला रीज़न क्या देखा कि भाई डिक्लाइन हो गया था मुगल एम्पायर, इसीलिए सूरत का जितना भी ट्रेडिंग सिस्टम था वो धीरे-धीरे डिक्लाइन होने लगा। दूसरा रीज़न क्या है कि जो पोर्टुगीज़ थे ना, ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थे उस टाइम पर, और इन्होंने ये जो सी एरिया है, इस ये जो सी रूट है, इसको कंट्रोल कर लिया, ठीक है। एंड तीसरा क्या था ना कि जो बॉम्बे है, जिसे प्रेजेंट डे हम मुंबई कहते हैं, इसमें ना, मतलब मुंबई में जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, इन्होंने अपना हेडक्वार्टर बना लिया था 1668 में। तो अब सूरत के लिए एक कंपटीशन बढ़ गया था। अब कंपटीशन बढ़ने लगा तो जो बॉम्बे है उस टाइम पर वो काफ़ी फ्लरिश होने लगा और लोगों का ध्यान सूरत से अब कहाँ जाने लगा, बॉम्बे की तरफ जाने लगा, राइट। तो फिर वैसा जो चीज़ सूरत में होती थी वो फिर बॉम्बे में शुरू होने लगी, मतलब दुनिया भर से, देश के कोने-कोने से लोग फिर बॉम्बे जाकर ट्रेड करने लगे। तो ये दो तीन रीजंस थे जिस वजह से सूरत का डिक्लाइन हो गया था। लेकिन अगर आज के टाइम पर देखें, सूरत जो कि गुजरात में ही है एंड ये आज के टाइम पर भी काफ़ी इम्पोर्टेंट कमर्शियल सेंटर है, है ना। जो जितने भी गुजराती ट्रेडर्स हैं वो काफ़ी फेमस है दुनिया के कोने-कोने में, राइट। लेकिन सूरत जैसे कि हम देख रहे हैं जिस तरीके से डिक्लाइन हुआ था उसी तरीके से वापस उभर कर आया और आज के टाइम पर सूरत एक बसलिंग कमर्शियल सेंटर है। बसलिंग का मतलब यहाँ पर आज भी अच्छा खासा कमर्शियल ट्रेडिंग होता है।